हे गाइस वेलकम बैक कैसे हो आप लोग? दोस्तों, कल था एफओएमसी मीटिंग और इस मीटिंग में 50 बीपीएस रेट कट करने की बात हुआ, जिसके बाद मार्केट में यानी बीटीसी में डेढ़ हज़ार से 2000 पॉइंट का गिरावट देखने को मिला। हालाँकि डेढ़ हज़ार से 2000 पॉइंट गिरना बीटीसी के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बात यहाँ ये है कि जो हम लोग पिछले कई महीनों से, पाँच से छह महीनों से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हाविंग के बाद मार्केट में अब रैली होना चाहिए, एक्चुअल बुलरन स्टार्ट होना चाहिए, वो चीजें अभी तक हमें देखने को नहीं मिला है। तो क्या सच में आगे कोई बुलरन आएगा या फिर मार्केट कंटिन्यू फॉल करेगी? bitcoin एक और लो, नया लो बनाने वाला है, किसकी क्या पॉसिबिलिटी है, बात करेंगे इस वीडियो में। और फिलहाल हम लोग लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से कहां बैठे हुए हैं, क्या होने की पॉसिबिलिटी है और कब तक बीटीसी एक न्यू हाई पे जाएगा, बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को ध्यान से देखना, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देंगे और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं कर रखा है डू सब्सक्राइब राइट नाउ. और इसके साथ साथ टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टेलीग्राम पे जो अपडेट आते हैं क्विकली शेयर किए जाते हैं और साथ में स्पॉट कॉल भी दिए जाते हैं, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेंगे। और यहां पर आप देखोगे टेलीग्राम पे कॉल्स तो दिए जाते हैं। अभी देखो जस्ट एक न्यूज जो XRP होल्डर है उनके लिए काफी पॉजिटिव न्यूज निकल के आ रहा है। यहां आप देखोगे कैनरी कैपिटल ने XRP ETF file कर चुका है, यानी एस वन फॉर्म फाइल कर चुका है। इसका अपडेट मैंने टेलीग्राम पे ही दे दिया है, तो टेलीग्राम से जरूर जुड़े रहें। यहाँ कॉल्स वगैरह, स्पॉट कॉल से लेकर न्यूज वगैरह सारी चीजें प्रोवाइड की जाती है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। XRP होल्डर्स के लिए काफी पॉजिटिव चीजें हैं, क्योंकि अगर XRP ETF आ रहा है मींस कि अप्रूवल से पहले XRP के प्राइस में अच्छा खासा पंप देखने को मिलेगा। bitcoin से पहले हम बात कर लेते हैं XRP के बारे में। XRP के चार्ट को अगर हम देखेंगे दोस्तों तो ये लेवल मैं आपको बहुत पहले शेयर कर रखा था, जो जिसको पहले ये एग्जीक्यूट भी कर चुका और यहां से अच्छा खासा स्पाइक किया था। करीब करीब जो है ये 23-30% के करीब में ये यहां से स्पाइक दिया, वापस इसी एरिया पे आ चुका है जहां से दोबारा स्पॉट में बाइंग कर सकते हो अच्छे लेवल पे, और साथ में फ्यूचर के लिए भी सही लेवल पे जहां से फिर से स्पाइक आपको देखने को मिल सकता है XRP में। तो XRP बुलिश है और खास करके इस बुल रन के लिए बुलिश है, क्योंकि इसने एसईसी के अगेंस्ट में केस भी जीता है। पिछले बार क्या था, बुल रन में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया था, क्योंकि दोस्तों इसके ऊपर रिपल के ऊपर एसईसी ने केस फाइल कर रखा था, जिसके वजह से कई सारे एक्सचेंज जो है XRP को अपने प्लेटफॉर्म से डीलिस्ट करना स्टार्ट किया था। बट इस बार का सिनेरियो कुछ और है, ETF भी आने वाला है, तो XRP बड़ा सा स्पाइक आपको दे सकता है। अब चलो बात करते हैं bitcoin के बारे में। तो दोस्तों bitcoin का प्राइस अभी चल रहा है sixty thousand eight hundred fifty dollar और यहां आप देखोगे तो bitcoin जब प्राइस चल रहा था सिक्सटी थ्री थाउजेंड डॉलर पे, उसी टाइम से मैं आप लोगों को बता रखा था कि अभी bitcoin नीचे गिरेगा, इसको गिरना है क्योंकि नीचे में देखेंगे ये एरिया जो है ये एक ऑर्डर ब्लॉक था जहां पर कई सारे ऑर्डर पेंडिंग था, जहां मार्केट इसको हिट करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए मार्केट नीचे आना था। फाइनली ये एरिया पे आ चुका है।
तो ये एक अच्छी चीज हुआ कि इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट कर चुका है, लेकिन एक बुरी चीज ये है कि इस ऑर्डर ब्लॉक को ब्रेक कर चुका है। हालांकि अभी इसके अंदर ही आ चुका है, लेकिन इसको ब्रेक करना कहीं ना कहीं मार्केट को रिस्क पे ले आना, रिस्क पे ले आया। अब ये ब्रेक हो गया तो मार्केट कहीं ना कहीं रिस्क पे है और ये ऑर्डर ब्लॉक कहीं ना कहीं फेल हो सकता है। लेकिन अभी इसके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि जो ये लो बना रखा है fifty nine thousand, fifty nine thousand eight hundred dollar, अगर प्राइस इसके नीचे आ जाता है, इसको ब्रेक कर जाता है, अगर ये ब्रेक हुआ मींस के मार्केट अभी और नीचे जाने की फिर पॉसिबिलिटी बन सकता है। अब इस आ जाते हैं हायर टाइम फ्रेम पे, फोर आवर के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर देखोगे तो एक ट्रेंड लाइन भी बना हुआ है। अब ये ट्रेंड लाइन बना हुआ है मींस की ट्रेंड लाइन पे मल्टीपल टाइम यहाँ सपोर्ट बनाया और यहाँ फाइनली ब्रेकडाउन किया और इस ट्रेंड लाइन पे लिक्विडिटी भी फॉर्म हो चुका है और साथ में नीचे कई सारे ऑर्डर भी पेंडिंग है। अगर इसके लेवल इस लो को ब्रेक करता है 59,700 या 800 कहें, अगर इस लो के नीचे प्राइस आता है तो it means कि पूरा का पूरा नीचे का लिक्विडिटी खाने के लिए और जो ऑर्डर पेंडिंग है वो सारे ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने के लिए मार्केट नीचे आने की पॉसिबिलिटी फिर बढ़ जाएगी। तो ये तो हो गया शॉर्ट टर्म में, यानी फोर आवर के टाइम फ्रेम पे कुछ ऐसा हो सकता है लिक्विडिटी को हंट करने के लिए प्राइस भले मैनिपुलेट करने के लिए नीचे आ जाए। लेकिन अब बात करते हैं कि लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से हमें क्या देखने को मिल सकता है और हम लोग फिलहाल कहां हैं। इसके लिए आते हैं इस चार्ट पे, मंथली चार्ट पे bitcoin के। अभी दोस्तों यहां पर आप देखोगे कुछ इस तरीके से मूवमेंट कर रहा है और इसके लिए देखेंगे जब bitcoin के हाविंग हुआ था 20 अप्रैल को, उसके बाद से अब तक कितना टाइम हो चुका है, ऑलमोस्ट देखेंगे तो करीब करीब जो है 170 डेज हो चुका है, 170 दिन हो चुके हैं हाविंग के। और इसकी पहले अगर हम देखें रिकॉर्ड कि जब जब हाविंग हुआ, हाविंग के बाद हाविंग के बाद जो प्रीवियस हाई को ब्रेक किया उसको ब्रेक करने में कितना टाइम लिया, तो यहां देखोगे जब हाविंग हुआ था ना, तो हाविंग के बाद जो प्रीवियस हाई को ब्रेक करने में यहां टाइम लगाया था करीब करीब 160 डेज का टाइम लगाया था प्रीवियस हाई को ब्रेक करने में। यहां साफ दिख रहा है कि taken 168 days to break previous high. और ये तो हो गया 2020 की बात, 2020 में हाविंग हुआ था। अब बात करते हैं 2016 में जो हाविंग हुआ उस टाइम प्रीवियस हाई को ब्रेक करने में 182 डेज का टाइम लगाया था और इसके बाद ही हाई ब्रेक हुआ। अब 2012 की बात करें, 2012 में जो प्रीवियस हाई को ब्रेक किया हाविंग के बाद तो 161 डेज का टाइम लगाया। यानी यहां पर अगर प्रीवियस डाटा को देखें तो अब तक जो है हाविंग के बाद जो प्रीवियस हाई को ब्रेक किया मैक्सिमम टाइम 182 डेज लगाया है। तो अगर इसी डाटा के अकॉर्डिंग हम लोग एक्सपेक्ट करें इस बार भी हाविंग के बाद मैक्सिमम 182 डेज या इसी के आसपास लगा सकता है, फिर फाइनली एक बड़ी सी रैली यानी स्पाइक देखने को मिलेगा, ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। तो उसके अकॉर्डिंग अभी हम लोग 182 डेज से अबव नहीं गए हैं, अभी 170 दिन हुआ है। 170 दिन में अभी प्राइस कुछ यहां पर मूव कर रहा है। अब पॉसिबिलिटी ये है कि आने वाले 15 से 20 दिनों के भीतर bitcoin का प्राइस एक न्यू हाई पे होना चाहिए और इस चैनल का ब्रेकआउट करना चाहिए। यहां पर आप देखोगे एक चैनल फॉर्म कर रहा है जो एक बुलिश पैटर्न बन रहा है, पोल एंड फ्लैग का पैटर्न बन रहा है जो एक बुलिश पैटर्न है और अपसाइड ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी हाई है। और गौर से आप देखोगे कि यहाँ पर ये जो है ना एक रेंज में मूव कर रहे हैं मंथली टाइम फ्रेम पे और ब्रेकआउट होगा तो बड़ी सी ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ आप देखो कि कोई भी कैंडल जो है ना प्रीवियस कैंडल के हाई के ऊपर या फिर लो के नीचे क्लोजिंग नहीं दिया है, ब्रेक तो कर रहा है लेकिन क्लोजिंग नहीं दे रहा है। दैट मीन्स कि यहाँ पर ये जो है टाइम स्पेंड कर रहा है और इसके बाद जिस साइड ब्रेकआउट होगा उधर काफी लंबा जाएगा, ठीक है, लंबा दूरी तय करेगा। अगर नीचे ब्रेकआउट करता है, किसी लो को ब्रेक करके क्लोजिंग देता है, तो फिर नीचे अगर क्लोज किया तो डाउन साइड मूव कर सकता है। अगर ऊपर क्लोजिंग देता है किसी कैंडल के, कैंडल के हाई के ऊपर क्लोजिंग देना है, ब्रेक नहीं करना है, क्लोजिंग अगर जिधर जिस साइड देगा उधर काफी तेजी से भागेगा। अब नीचे क्लोजिंग देने की पॉसिबिलिटी कम इसलिए है क्योंकि इस पैटर्न, ये पैटर्न को कहते हैं पोल एंड फ्लैग, जो एक बुलिश पैटर्न है, तो चांसेस ज्यादा है कि अपसाइड ब्रेकआउट दे। तो ये चीजें हम लोग ध्यान में रख सकते हैं और ऐसे चांसेस है कि 182 डेज में बहुत कम टाइम बचा हुआ है, तो ऑलमोस्ट इसी के करीब 15 से 20 दिन के भीतर bitcoin एक न्यू हाई पे हमें देखने को मिल सकता है। अब आ जाते हैं इस चार्ट पे। इस चार्ट को अगर गौर से आप देखोगे यहाँ पर, तो इस चार्ट को अगर आप गौर से देखेंगे तो जो बियर मार्केट होता था ना, ये बियर मार्केट को यहाँ इंडिकेट किया है पूरा ग्रीन एरिया से। ग्रीन एरिया मींस कि यहाँ मार्केट कंटिन्यू bitcoin का गिरा है। ये भी देखोगे ये ग्रीन एरिया मार्केट कंटिन्यू गिरा है। यहाँ देखोगे ये पूरा ग्रीन एरिया ये एक बियर मार्केट को इंडिकेट कर रहा है। यहाँ भी देखेंगे बियर मार्केट को इंडिकेट कर रहा है। अब इसके बाद अगर देखेंगे कि ग्रीन से कलर जो है धीरे धीरे चेंज हुआ ब्लू में, और ब्लू से रेड होते हुए ऑरेंज, ऑरेंज से रे, रेड होते, ऑरेंज से फिर येलो में पूरा कन्वर्ट हुआ। और ये जो एरिया है रेड से ऑरेंज, ऑरेंज से येलो, यही फाइनली एक पाराबोलिक अप ट्रेंड होता है जिसमें मार्केट जबरदस्त रैली करता है। यहां भी देखोगे ग्रीन एरिया जो कंप्लीटली बियर मार्केट है, यहां से कलर धीरे धीरे चेंज हुआ ब्लू में, फिर रेड से ऑरेंज, ऑरेंज से फाइनली येलो कलर में, और यही हमारा बुल रन है। यही एक्चुअल इसी में जो है ऑल्टकॉइन और bitcoin एक न्यू हाई पे फाइनली लगाता है। यहां भी देखेंगे रेड से ऑरेंज, ऑरेंज से येलो होकर ये रैली किया 2020 के, 2020 के बाद। अब हम लोग अभी का देखेंगे, अभी हम लोग कहां पर हैं, तो इसको अगर आप गौर से देखना कि हम लोग बियर मार्केट को झेल चुके हैं बहुत पहले, कलर भी ब्लू हो चुका है, ब्लू अब होना नहीं है बल्कि ऑलरेडी ब्लू हो चुका है। ब्लू के बाद रेड भी बन चुका है और रेड से धीरे धीरे कलर अपना चेंज करते हुए ऑरेंज में कन्वर्ट हो रहा है, यानी we are very close to bull run. यहां से सिंपल है, रेड से ऑरेंज में कन्वर्ट होता है, जो एक पाराबोलिक अप ट्रेंड देखने को मिलता है। यानी नेक्स्ट इसके बाद जो मूवमेंट होगा कंटिन्यू अपसाइड का मूवमेंट होगा, यानी ये रैली होगा। और इसी में bitcoin हो या कोई भी हो, सारा का सारा जो है एक न्यू हाई पे चला जाता है, सारा का सारा कॉइन्स एक न्यू हाई पे अपना ऑल टाइम हाई क्रिएट कर देगा। तो ये नेक्स्ट मोमेंट हम लोग जो है ना उस पड़ाव पे पहुंचे हुए हैं जिसके बाद कभी भी बहुत ही कम टाइम में एक कंटिन्यू रैली हमें देखने को मिल सकता है। तो हम लोगों को चाहिए भी यहाँ पेशेंस बना के रखना।
शॉर्ट टर्म में भले ही लिक्विडेशन लेने के लिए ऑर्डर ब्लॉक पेंडिंग है, उसको हिट करने के लिए मार्केट भले ही नीचे आए, लेकिन लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से देखिए तो काफी बुलिश मार्केट हो सकता है बहुत जल्द। और यहाँ पर अगर देखा जाए इस चार्ट को, इस चार्ट के अकॉर्डिंग 170 डेज हो चुके हैं, यानी आने वाले 15 से 20 दिनों के भीतर bitcoin एक न्यू हाई पे हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी हो सकता है। प्रीवियस डाटा के अकॉर्डिंग भी देखें और इस चार्ट के अकॉर्डिंग भी देखें। देखो आपको एकदम पॉजिटिव होना रहना चाहिए। अगर निगेटिव अगर होकर यहां पर जो लोग निकल लेंगे ना तो अपनी लाइफ का बड़ा सा डिसीजन, बड़ा गलत डिसीजन लेंगे अपनी लाइफ का, क्योंकि यहां निकलने का मतलब है जब रेड से ऑरेंज, ऑरेंज से येलो, और ये एरिया, एरिया जो है एक पैराबोलिक अप ट्रेंड होता है, यहां पर निकलना सबसे बड़ी गलती होगी, क्रिप्टो से बाहर होने का मतलब है। देखो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से देखें तो पिछले सात सालों का यहां पर रिकॉर्ड है bitcoin का। अगर देखेंगे पिछले सात साल पहले से अब तक एक हज़ार परसेंट से ज्यादा, एक हज़ार उन्नीस परसेंट यहाँ मार्केट अप गया है bitcoin का, यानी दस गुना से भी ज्यादा प्राइस हो चुका है, ग्यारह गुना पहुंच चुका है bitcoin का प्राइस पिछले सात सालों में। फाइव इयर्स में देखेंगे 632 एंड थ्री इयर्स में 5.9594 परसेंट और पिछले दो सालों में 219 परसेंट पंप किया और एक सालों में भी पैसे डबल हुए हैं, 126 परसेंट अप गया। सिर्फ पिछले छह महीनों में यहां सिर्फ रेड में दिख रहा है, इसलिए क्योंकि मार्च महीने से कंटिन्यू bitcoin जो है हाई को ब्रेक नहीं किया बल्कि लोअर लो फॉर्म कर रहा है, जिसकी वजह से यहाँ तेरह परसेंट डाउन है और ये तेरह परसेंट ऑल टाइम हाई से डाउन है, कहीं और से नहीं। छह महीने पहले जो ऑल टाइम हाई था वहां से ये तेरह परसेंट केवल गिरा हुआ है और ये थर्टीन डेज में भी पॉजिटिव में है, सेवन डेज में भी माइनर सा पॉजिटिव एंड आज भी माइनर सा पॉजिटिव में ही है। तो ये पता चल रहा है कि ये सारे चार्ट को देखकर, इस चार्ट को देखकर और मंथली चार्ट को देखकर कि हम लोग उस लेवल, उस पड़ाव पे काफी नजदीक आ चुके हैं जहां से मार्केट कभी भी स्पाइक करेगा। सिर्फ लोअर टाइम फ्रेम पे फोर आवर और डेट वन आवर के टाइम फ्रेम पे देखें तो मार्केट लिक्विडेशन के लिए यहाँ लिक्विडिटी जो तैयार हुआ है उसको लेने के लिए मार्केट नीचे जा सकता है। तो वैसे केस में हार्डली जो है ये अगर ये पूरा का पूरा इस ट्रेंड लाइन को, ट्रेंड लाइन के लिक्विडिटी लेने के लिए अगर नीचे आएगा तो मैक्सिमम 52,500 डॉलर तक आ सकता है, फिर फाइनली एक रैली करेगा। लेकिन इसकी एक्सपेक्ट तब करेंगे कि नीचे की जब 59,800 डॉलर के नीचे प्राइस आएगा तब पॉसिबिलिटी बनेगी कि अभी और डाउन साइड bitcoin जा सकता है। अगर ये जब तक ब्रेक नहीं करेगा तो कभी भी रिवर्सल देख, देखने को मिल सकता है bitcoin में। तो जिनका भी ट्रेड चल रहा है फ्यूचर का, अपना स्टॉप लॉस जरूर लगा के रखना। चलो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।